गुड मॉर्निंग बच्चों, पिछली क्लास में हमने सीखा था कि आप एक्सेल को अपने मोबाइल पे किस प्रकार चला सकते हैं और कंप्यूटर की तरह से कैसे उस पर काम कर सकते हैं। आज की क्लास में हम सीखेंगे कि हम एक्सेल के अंदर वैल्यूज़ को कैसे लिखेंगे और उसमें उनका जोड़ कैसे निकालेंगे। तो ये बच्चों हम स्टार्ट कर लेते हैं। तो देखो ये एक्सेल हमने खोला हुआ है बच्चों, यहाँ पे मैंने कुछ डाटा को फीड किया है। यहाँ पे हमने पहले हेडिंग लिया है, name, Hindi, English, math, science, चार सब्जेक्ट ले लिए हैं और तीन बच्चों की डिटेल हमने यहाँ पे चढ़ाई हुई है। तो वैल्यू लिखने के लिए जैसे आपके पास ये सम आ जाता है, यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ ये करके, तो सेल आपको ऐसे दिखता है। तो इसमें लिखने के लिए आपको डबल टैप करना है। तो डबल टैप करोगे तो आप यहाँ पे ऐसे आपको दिखेगा सेल, यहाँ पे आप कोई भी नाम लिख सकते हैं। तो यहाँ पे जैसे मैं कोई भी नाम लिख सकता हूँ, मैंने राजीव लिख दिया उसको, और ऐसे ही अगले कॉलम में उसकी डिटेल चढ़ा सकते हो। उसके यहाँ डबल टैप करना है और यहाँ पे आपको कीबोर्ड आ जाएगा, तो यहाँ पे उसका जो भी डिटेल है आप भर सकते हो। फिर अगले कॉलम में जाने के लिए अपने फिंगर से नेक्स्ट सेल पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे उसको फिर से चेंज कर सकते हो। यहाँ पे डबल टैप किया, फिर आप यहाँ से नंबर पे गए और इसकी भी वैल्यू हमने यहाँ पे एंटर कर दी। इस तरीके से आपको यहाँ पे नंबर को चढ़ा देना है। उम्मीद होप है कि आपको ये समझ आ रहा होगा बच्चों। तो आगे अब क्या करना, हमारे पास ये चार बच्चों का रिकॉर्ड हो गए हैं और अभी हमने इन बच्चों का जोड़ निकालना है कि हर बच्चे का टोटल मार्क्स कितने आए हैं। तो स्क्रीन आपको यहाँ छोटी नज़र आएगी, आप इसको मूवमेंट कर सकते हो आगे पीछे ऐसे करके। तो अभी हमारे पास ये हेडिंग है टोटल मार्क्स, ये खाली है। तो यहाँ पे हम इनका जोड़ निकालने हैं सभी का। तो जोड़ निकालने के लिए क्या करेंगे, हम इसमें फंक्शन लगाएंगे। तो क्योंकि जो एक्सेल है, एक्सेल के अंदर हमें ये फैसिलिटी मिलती है कि आप फंक्शन लगा के एक बार फार्मूला लगा के सभी वैल्यूज़ को जोड़ सकते हो। तो फंक्शन कैसे कराना है, जैसे टोटल मार्क्स आपको लगाना है तो सबसे पहले आप यहाँ पे डबल टैप करेंगे। तो डबल टैप करके ये सेल ऐसे आपका आ जाएगा और ऊपर आपको ये फार्मूला नज़र आएगा। यहाँ पे उस फार्मूला में अपने fx को आप दबाओगे, fx को दबाने से आपको यहाँ पे फंक्शन की लिस्ट आएगी। जो सबसे पहले ज़्यादा हम फंक्शन यूज़ करते हैं वो यहाँ पे sum, average, count, max, min, ये पहले आपको दिखा देता है। अगर इनके अलावा कोई और फंक्शन यूज़ करना है तो हम नीचे से उसको सिलेक्ट कर लेते हैं। तो अभी हमें फंक्शन सम को निकालना है तो हम यहाँ पे सम निकालेंगे, क्योंकि हमने जोड़ निकालना है नंबर्स का, तो हम सम को यूज़ करेंगे। और जब आप सम को यूज़ करेंगे तो ये उन सेल्स को लेफ्ट साइड से अपने आप सेलेक्ट कर लेता है जिस वैल्यू को ये जोड़ना है, जैसे B2 से लेके E2 तक। हम कंप्यूटर में इसको ऐसे भी लिख भी सकते हैं इस फार्मूले को, और ये अपने आप यहाँ पे उसकी रेंज को उठा लेता है। तो देखो B2 से लेके E2 तक, B2 क्या है, ये सेल एड्रेस है जहाँ पे आपकी पहली वैल्यू फीड है, और E2 जहाँ पे आपकी लास्ट वैल्यू फीड है। ये बीच के सारे नंबर्स को ऑटोमेटिकली जो यहाँ पे ये ले लेता है और आपका ये फार्मूला बन जाता है। इस फार्मूले को आपने कॉपी में लिख लेना है। तो ये सम जो है ये आपकी वैल्यूज़ को जोड़ता है। तो जो जहाँ पे भी आपको वैल्यू को जोड़ना है तो जोड़ने के लिए हम इस वैल्यू सम फंक्शन का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे इसको करके जैसे आपको यहाँ दिखा देता है तो ये आपको टिक का निशान नज़र आ रहा है यहाँ पे, तो आप इसको यहाँ पे दबा दोगे। देखो बच्चों, इसको दबाते ही आपके पास यहाँ पे इसका जोड़ आ गया है इस वैल्यू का। आप चाहें तो इस फंक्शन को कॉपी भी कर सकते हैं नीचे। तो हमें ये फंक्शन एक बार लगा देते हैं तो हमें इसको बार बार लगाने की ज़रूरत नहीं है। एक्सेल का हमें यही बेनिफिट है कि जो फंक्शन आप एक बार फीड कर देते हो तो उसको हमें दोबारा लिखने की ज़रूरत नहीं है। अब बीच में जो वैल्यू हम चेंज करेंगे तो ये जोड़ भी ऑटोमेटिकली चेंज होता रहेगा। तो चाहें तो हम इसको यहाँ से कॉपी भी कर सकते हैं। इस तरह से ये फार्मूला सभी में ऑटोमेटिकली कॉपी हो जाएगा। एक्स कंप्यूटर पे भी हम ऐसे ही करते हैं, इस पॉइंट को ड्रैग करते हैं, ये जो गोल गोल पॉइंट आपको नज़र आ रहा है इसको आपने ड्रैग करना है और नीचे की तरफ इसको खींच देना है। तो ये जो फंक्शन हमने ऊपर लगाया है तो ये फंक्शन नीचे की तरफ सभी वैल्यूज़ में अपने आप ही कॉपी हो जाएगा। अब आपने क्या करना है, जैसे हम चेंज करके देखते हैं कि ये फंक्शन हमारा काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। तभी यहाँ पे फर्स्ट वैल्यू 265 दिखा रहा है। अभी इसमें से किसी सब्जेक्ट के नंबर हम चेंज कर देते हैं। मान लो मैं मैथ के नंबर चेंज कर देता हूँ, अभी 70 हैं तो 70 की जगह मैं यहाँ पे कुछ और वैल्यू लिख देता हूँ। तो यहाँ पे मैं इसको मिटा के लिख देता हूँ 90, और उसके बाद देखते हैं कि इसका क्या जोड़ चेंज होता है या नहीं होता है। तो जैसे देखो मैंने यहाँ पे उसको मैथ को 90 किया था और इसका जोड़ पहले 65 था, अब ये 285 हो गया। तो जैसे जैसे हम यहाँ वैल्यू को चेंज करते जाएंगे तो ये आपका टोटल मार्क्स जो है वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे चेंज होता जाएगा। तो बाकी ये ऊपर आपका फॉर्मेट बार है, तो यहाँ से हम वैल्यूज़ को साइज छोटा बड़ा करना, कलर करना, ये सब सेटिंग्स आप यहाँ से कर सकते हैं। मान लीजिए हमें इसको यहाँ से कलर बदलना है, तो कलर बदलने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, इसको सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो जितने जहाँ पे भी आपने पूरे जैसे पूरी वैल्यू को सिलेक्ट करना है तो इस पॉइंट को आप पकड़ोगे और ऐसे ऐसे करके ड्रैग कर दोगे, ये सिलेक्ट हो जाएगा। तो अभी आपने इसमें क्या करना है, हमें इसका कलर बदलना है। कलर बदलने के लिए आप क्या करोगे, इसकी यहाँ पे सेटिंग जो आपको ये सिंबल नज़र आ रहा है यहाँ पे, तो चाबी जैसा, तो इसको आपने क्लिक करना है। तो यहाँ पे दबाने के बाद आपके पास नीचे ये बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे, तो जहाँ से आप अपने डाटा को चेंज कर पाओगे। सबसे पहले क्या है, फॉन्ट है। फॉन्ट में से आपको नंबर नज़र आ रहे हैं यहाँ पे 9, 10, 12, 14, 16, 20। तो इसका मतलब क्या है कि साइज है।
आपने अपनी वैल्यूज़ को कितना छोटा कितना बड़ा करना है, तो जिस नंबर पे भी आप यहाँ पे दबाओगे तो आपके टेक्स्ट का साइज़ जो है उतना बड़ा हो जाएगा। मैंने 14 किया, 14 हो गया, 16 करता हूँ 16, 20 करता हूँ 20 हो जाएगा। जितना बड़ा इसका साइज़ करेंगे ये उतना बड़ा बढ़ता चला जाएगा। नीचे आपको कलर प्लेट है, कोई भी कलर आपने करना है तो इसमें से कोई भी कलर हम चूज़ कर लेंगे और वो कलर जो है आपका टेक्स्ट का हो जाएगा। तो सपोज जैसे मैं आपको यहाँ पे ग्रीन कलर सेलेक्ट करता हूँ, देखो टेक्स्ट का कलर ग्रीन हो गया। मैं ब्लू सेलेक्ट करता हूँ तो ब्लू हो जाता है, और येलो करता हूँ तो येलो हो जाएगा, रेड करूँगा तो रेड हो जाएगा। तो जैसा कलर मैं चाहूँगा यहाँ से वैसा ही कलर आपका यहाँ पे हो जाएगा। तो दोबारा डिफ़ॉल्ट रखना तो डिफ़ॉल्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे आपका फॉन्ट था, ये फॉन्ट में आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। आगे वाला जो टैब है आपका वो आपका है अलाइनमेंट। अलाइनमेंट में आपने मतलब टेक्स्ट को कैसे लिखना है, सेल के बीच में रखना है, लेफ्ट साइड में रखना है, राइट साइड में रखना है। तो यहाँ पे जो अलाइनमेंट आपको जैसे कंप्यूटर में दिखती है वैसे आपको यहाँ पे दिखेंगी। तो आप टेक्स्ट को जहाँ चाहें वहाँ पे रख सकते हैं। मैं चाहता हूँ कि जो मेरी वैल्यू है वो टेक्स्ट के बिल्कुल बीच में आए, तो हम यहाँ पे सेंटर में कर देंगे, तो वैल्यू अपने सेंटर में आ गई। तो बच्चों आपको इसको प्रैक्टिस करना है, प्रैक्टिस करोगे तो आपको बहुत आसान से आ जाएगा ये, और ये कंप्यूटर की तरह से आपको बिल्कुल इसको यूज़ कर पाओगे और आसान है। फिर भी कोई दिक्कत आएगी आप हमसे कमेंट बॉक्स में इसको लिख सकते हैं। आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट जो है हम अगली क्लास में।